इसमें कोई शक नहीं कि मैकप एक ऐसा आर्ट है जिसमें हर कोई माहिन नहीं हो सकता लेकिन अगर आप मैकप के पैसिक्स को अच्छी तरह से समझ ले तो बिना ज्यादा वक्त परबाद किये हर बार आप खड़ से निकलने से पहले परफेक्ट मैकप कर पाएंगी इन पाच आ अगर आपका चहरा पूरी तरह से मॉश्राइज और सन प्रोटेक्ट नहीं है किसी भी तरह का मैकप आपके चहरे को परफेक्ट लुक नहीं दे सकता लेहाजा मैकप लगाने से पहले चहरे को अच्छी तरह से साफ करें फिर इसे टॉन करें और एक अच्छा मॉश्राइज इसके पाद चेहरे के साथ ही हाथ और पेर पर भी साली स्क्रीन लगाना ना भूलें। मैकप का बेस जरूरी है लिहाजा स्ट्रॉंग स्पेस के लिए लाइट फाउंडेशन या बीबी सीजी क्रीम का इस्तमाल कर सकती है। ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें और थोड़ा इंतिसार करें ताकि आपकी स्कीन इसे अबसर्ब कर पाए। अगर आप किसी गर्म या नमी वाली जगे पर रहती हैं तो हेवी फाउंडेशन का इस्तमाल ना करें और नापका चेहरा बहुत ज्यादा केकी दिखने लगेगा। कंसीलर का कैसे यूज़ करें अगर आपके चेहरे पार डार्क सरकल पिमपल्स या दाग धप्पे हैं तो आपके लिए कंसीलर पहस्त जरूरी है। जो आपकी स्कीन से एक टॉन लाइटर हो और इसका इस्तमाल सिर्फ उन्हीं जगों पर करें जहां बहुत जरूरी हो। मेकप को सेट करने के लिए पूरे चेहरे पर कॉम्पैक्ट पॉडर लगाए और उसके बाद हलकी रंग की बलश का इस्तमाल करें। बलश को फेज के एक साइड के चिक पॉन्स से लेकर दूसरे साइड के चिक पॉन्स तक लगाएं। इसके लावा हलका सा नाग की टिप पर, माथे पर और करदन के हिस्से पर भी आप लगाएं। अब जब चहरे पर बैक अप सेट हो गया है तो अब बार याद है आख और फोटो की आखों पर आई-लाइनर और वसकारा लगाने के बाद अपने फैवरेट कलर की लिपिस्टिक या फिर आउटफिट से मैचिंग लिपिस्टिक भी लगा सकती है। अगर लिपिस्टिक पसंद ना हो तो लिप बाम, लिप क्लोज भी योज़ कर सकती है।